नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। दोस्तों आज जिस भर्ती की हम बात करेंगे वो है ICICI Bank में निकली बड़ी भर्ती। जी हां दोस्तों, ICICI Bank के अंदर नोटिफिकेशन जारी हो चुका है भर्ती का और आवेदन प्रोसेस जो है शुरू हो चुका है। दोस्तों ये जो ग्रेजुएट्स के लिए भर्ती निकाली गई है बहुत ही बड़ी भर्ती है जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन। इस भर्ती की मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। ऑल इंडिया की जॉब है, भारत के किसी भी राज्य में आप रहते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। फ्रेशर भी इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी एक साल का क्या एक महीने का भी अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। फ्रेशर्स के लिए वैकेंसी है, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, क्या सैलरी होगी, एक्स वाई जेड में आपको वीडियो के अंदर पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपके जो भी सवाल और डाउट्स है सारे क्लियर हो जाएं। और दोस्तों आप सभी से शिकायत रहती है आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक करें ताकि हम आपके लिए और लेटेस्ट रिक्रूटमेंट लेकर आ सकें। दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे इस लाल बटन को दबा करके, और पास में आपको एक घंटी का बेल आइकन दिखेगा, इसको भी आप दबा दीजिएगा ताकि हम जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और प्लीज दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें। अगर आपने वीडियो देख रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और इसे फेसबुक में और व्हाट्सएप ग्रुप में दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्तों को भी इसकी जानकारी मिल सके। और दोस्तों अब आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। सिंपली आप हमें नियो वर्ल्ड टेक सर्च करके हमें आप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर हम आपको जो भी आपके सवाल क्यूरीज होगी वो हम आपकी शॉर्ट आउट कर देंगे, ठीक है। तो आप हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, ICICI Bank के अंदर वैकेंसी निकाली गई है जिसमें आपको आवेदन करना है ऑनलाइन। एप्लीकेशन मोड सिर्फ ऑनलाइन है। पोस्ट की अगर बात करते हैं तो प्रोबेशनरी ऑफिसर और सेल्स ऑफिसर और मेकर वेरीफायर की पोस्ट के लिए वैकेंसी है। जॉब लोकेशन है अक्रॉस इंडिया। जी हां दोस्तों, ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है और एप्लीकेशन फीस सभी कैटेगरी के लिए, general, O B C, S C, S T सभी के लिए फीस माफ है। यहां पर आप सभी फ्री में इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करते हैं तो मिनिमम यहां पर इक्कीस साल एज लिमिट है, मैक्सिमम यहां पर मेंशन नहीं की गई है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं तो रिटन एग्जाम सबसे पहले होगा आपका, उसके बाद ग्रुप डिस्कशन होगा, जी डी होगा, उसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। और दोस्तों बात करते हैं सैलरी की तो अठारह हजार से लेकर के चालीस हजार रुपए तक की आपकी काफी हैंडसम सैलरी यहां पर दी जा रही है। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया, किसी भी सब्जेक्ट में अगर आप ग्रेजुएट हैं, चाहे वो आर्ट्स हो, कॉमर्स हो या फिर आपकी साइंस हो, और बीटेक बीटेक वाले कैंडिडेट्स भी आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। एक्सपीरियंस यहां पर जीरो से पांच साल, अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है और अगर आपके पास में कोई एक्सपीरियंस भी है तो भी आप इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और आपको आवेदन कैसे करना होगा ऑनलाइन, तो यहां पर आपको पूरा प्रोसेस बता रखा है कि आप स्टेप बाय स्टेप कैसे आवेदन कर सकते हैं इस वैकेंसी के लिए। और दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं तो आवेदन जो है स्टार्ट हो चुके हैं, रनिंग में है, चल रहे हैं और लास्ट डेट की कोई डेडलाइन नहीं है। जी हां दोस्तों, आप आवेदन कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट लिंक्स में आपको नोटिफिकेशन और अप्लाई ऑनलाइन दोनों का लिंक आपको हमारी साइट पर मिल जाएगा और हमारी साइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही आप नोटिफिकेशन पर क्लिक करते हैं आप सीधा ऑफिशियल साइट पर आ जाएंगे ICICI Bank की। जी हां दोस्तों, यहां पर आप जैसे नीचे जाएंगे आप देख सकते हैं तो यहां पर Maker verifier, probationer officer और सेल्स ऑफिसर, इन सभी के आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जीरो से पाँच साल, यानी कि कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है इन पोस्ट के लिए, ठीक है। और यहाँ पर जॉब लोकेशन भी दे रखी है और फंक्शन भी बता रखा है। जैसे आप यहाँ पर किसी भी पोस्ट के लिए क्लिक करेंगे आपके सामने नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा। दोस्तों इस नोटिफिकेशन में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, जो जानकारी हमने आपको हमारी साइट के थ्रू दी है। यहाँ पर आप आवेदन करने का भी लिंक आपको मिल जाएगा। जैसे आप नीचे जाएंगे तो आपको अप्लाई here पर जैसे क्लिक करेंगे आप यहाँ पर आवेदन भी कर पाएंगे। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं, और अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको न्यू यूजर दिख रहा होगा। यहाँ पर आप जैसे साइन अप पर क्लिक करेंगे आपके सामने नया पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको आपका रिज्यूम बनाना है और उसके बाद में उसको अपलोड करना है। जी हाँ दोस्तों, आपको रिज्यूम अपलोड करना होगा, जिसमें जो फॉर्मेट होगा रिज्यूम का वो डॉक में होगा। जी हाँ, तो डॉक या डोक डॉक एक्स में आपका फॉर्मेट होगा। यहाँ पर आपको ब्राउज करके सेलेक्ट करना होगा और अपलोड करना होगा आपका रिज्यूम, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपको जो कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है, आपकी जो एड्रेस वगैरह है आपका, वो आपको सेलेक्ट करना होगा। आपकी country, state, city, pin code डालना होगा। इस तरीके से आपको फिर नेक्स्ट करना होगा। उसके बाद में आपको एकेडमिक इन्फॉर्मेशन, आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर मेंशन करनी है। और उसके बाद में फाइनली आपको वर्क एक्सपीरियंस अगर आपका कोई है तो वो आपको डाल के फाइनली इस फॉर्म को सबमिट करना है। इस तरीके से आप इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल है, शंका है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें, हम कोशिश करेंगे आपके सभी सवालों के जवाब देने की। और दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और अगर आप पाना चाहते हैं लेटेस्ट अपडेट किसी भी लेटेस्ट रिक्रूटमेंट की, तो सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को वीडियो के नीचे लाल बटन को दबा करके और घंटी का बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारे जो भी नए वीडियो हम डालते हैं नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा हो सके तो वीडियो को शेयर करें ताकि आपके साथ आपके दोस्तों को भी इन भर्ती की जानकारी हो और वो भी आवेदन कर सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।